Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं b.ed entrance exam के हिंदी के कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन देखने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के आल पे क्लिक करिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमारे चैनल के थ्रू सारे सब्जेक्ट के प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, तो आप जो है सारे क्वेश्चन को सॉल्व करिए, क्योंकि अगर ऐसे क्वेश्चन आपको मिले तो आप इजीली उसको सॉल्व कर सकते हैं। अब एग्ज़ाम में काफ़ी कम दिन बच गए हैं, ये आप सभी को भी पता होगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए क्वेश्चन है आपका, समास कहते हैं। समास किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है दो शब्दों के मेल को, बी है दो शब्दों के पारस्परिक संबंध को, सी है दो वर्णों के मेल को और डी है इनमें से कोई नहीं। तो समास हम कहते हैं दो शब्दों के मेल को क्या कहते हैं? समास कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि समास के भेद होते हैं। समास के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन नंबर ए है 5, बी है 4, सी है 6 और डी है 3। तो समास के जो मेनली होते हैं वो कितने होते हैं? 6 भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है कि जिस समास में प्रथम व प्रधान अव्यय होता है, यानी कि ऐसा समास जिसमें प्रथम व प्रधान अव्यय होता है उसको हम कौन सा समास कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है तत्पुरुष, सी है अव्ययीभाव और डी है द्विगु। तो ऐसे समास को हम कहते हैं अव्ययीभाव समास। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, जिस समस्त पद में अन्य पद प्रधान होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है अव्ययीभाव, बी है बहुव्रीहि, सी है द्विगु और डी है तत्पुरुष। तो जिस समस्त पद में अन्य पद प्रधान होता है ऐसे समास को हम क्या कहते हैं? बहुव्रीहि समास कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि हिमालय का समास विग्रह होगा। ऑप्शन नंबर ए है हिम के लिए आलय, बी है हिम से आलय, सी है हिम का आलय और डी है हिम में आलय। तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, हिम का आलय, यानी कि हिमालय का समास विग्रह अगर करेंगे तो क्या होगा? हिम का आलय। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि द्वंद्व समास के उदाहरण छाटिए। इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि द्वंद्व समास का एग्जाम्पल है? ऑप्शन नंबर ए है महोदय महाशय, बी है पंचमुखी सह सती, सी है घनश्याम कृष्ण सर्प, डी है राम श्याम और माता पिता। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर जो है डी सही हो जाएगा, राम श्याम और माता पिता इसमें क्या है? द्वंद्व समास है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है दोपहर में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है द्विगु, बी है तत्पुरुष, सी है कर्मधारय, डी है बहुव्रीहि। तो दोपहर में हो जाएगा आपका द्विगु समास। कौन सा समास? द्विगु समास। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि जिस समस्त पद में विभक्त का लोप होता है वो कौन सा समास होता है? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है बहुव्रीहि, सी है द्विगु और डी है तत्पुरुष। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। जिस समस्त पद में विभक्ति का अगर लोप हो जाता है तो वो आपका तत्पुरुष समास होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि जिस समास में प्रथम पद संख्यावाचक होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है द्विगु समास, बी है कर्मधारय, सी है द्वंद्व समास और डी है तत्पुरुष समास। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, द्विगु समास। यानी कि अगर कोई समास है और उसमें प्रथम पद संख्यावाची है तो वो कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि जिस समस्त पद में दोनों पद प्रधान हो, अगर कोई ऐसा पद है जिसमें दोनों पद प्रधान है तो वो कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए है द्वंद्व, बी है कर्मधारय, सी है द्विगु और डी है बहुव्रीहि। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगर किसी भी पद में दोनों पद क्या हो, प्रधान हो, तो वो क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि यथोचित का समास विग्रह क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है यथा और उचित, बी है यथा की तरह उचित, सी है जैसा उचित हो वैसा और डी है जैसा उचित न हो वैसा। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जैसा उचित हो वैसा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि लाल पानी में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है द्वंद्व, बी है द्विगु, सी है कर्मधारय और डी है अव्ययीभाव। तो लाल पानी में आपका हो जाएगा कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि जिस समास में अन्य पद प्रधान होता है वो कौन सा समास होता है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है द्विगु, सी है द्वंद्व और डी है बहुव्रीहि। तो ऐसे समास को हम क्या कहते हैं? ऐसे समास को बहुव्रीहि समास कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि दिन रात दिन, रात दिन में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है द्विगु, बी है द्वंद्व, सी है बहुव्रीहि और डी है अव्ययीभाव समास।
तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास। रात दिन में कौन सा समास होगा? तो इसमें आपका द्वंद्व समास होगा। ठीक है, जैसे कि अभी मैंने पहले क्वेश्चन में आप लोगों को बताया कि जिसमें क्या होता है, दोनों पद प्रधान होता है तो वो द्वंद्व समास होता है। तो यहाँ आप लोग एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं, रात और दिन, इसमें क्या है, दोनों पद प्रधान है, तो यहाँ पे क्या है, द्वंद्व समास है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है राजगृह। राजगृह में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है द्वंद्व, बी है द्विगु, सी है तत्पुरुष और डी है कर्मधारय। तो इसमें आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है प्रतिदिन। प्रतिदिन में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है कर्मधारय, सी है अव्ययीभाव समास और डी है आपका द्विगु समास। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, प्रतिदिन में अव्ययीभाव समास है। ठीक है, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है भवसागर। भवसागर में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है द्वंद्व, सी है अव्ययीभाव और डी है कर्मधारय। तो भवसागर में आपका कर्मधारय समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है गुरु दक्षिणा। गुरु दक्षिणा में कौन सा समास है? इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है द्वंद्व, सी है तत्पुरुष और डी है अव्ययीभाव समास। तो गुरु दक्षिणा में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है संख्यावाचक विशेषण होता है। संख्यावाचक विशेषण होता है। ऑप्शन नंबर ए है द्विगु में, बी है अव्ययीभाव में, सी है तत्पुरुष में और डी है कर्मधारय में। तो अभी मैंने पहले क्वेश्चन में भी आपको बताया जिसमें पहला पद क्या होता है, संख्यावाचक होता है, वो क्या होता है, द्विगु समास होता है। ठीक है, तो इसमें वही पूछा है आपसे कि संख्यावाचक विशेषण होता है तो द्विगु में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि किरण में द्विगु समास है। ऑप्शन नंबर ए है चौमासा, बी है काला सांप, सी है यथा समय और डी है गरेड़। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका ए चौमासा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है षटकोण। षटकोण में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है द्विगु, सी है द्वंद्व और डी है अव्ययीभाव। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी षटकोण, यानी कि द्विगु समास होगा। जैसा कि यहाँ भी पहला पद क्या है, षटकोण। षट मतलब क्या होता है, छह होता है, तो इसमें क्या है, ये संख्यावाची है, तो क्या हो जाएगा, द्विगु समास हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन।
क्वेश्चन है राजपुरुष। राजपुरुष में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है कर्मधारय, सी है द्विगु और डी है अव्ययीभाव। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा, तत्पुरुष समास है। राजपुरुष में कौन सा समास है? तो ये आपका क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास है। अगर इसका विग्रह करें तो क्या हो जाएगा? राजा का पुरुष। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है वनवास। वनवास में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है अव्ययी भाव, बी है कर्मधारय, सी है तत्पुरुष और डी है द्वंद्व। तो इसमें आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है राजपुत्र। ठीक है, राजपुत्र ऑप्शन नंबर ए है द्विगु, ऑप्शन नंबर बी है तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर सी है अव्ययी भाव और ऑप्शन नंबर डी है द्वंद्व। तो इसमें ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? इसमें ऑप्शन नंबर हो जाएगा कि तत्पुरुष। ठीक है, राजपुत्र में क्या है? तत्पुरुष समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी में कौन सा समास है? जैसा कि आप लोग इसको बताइएगा, क्योंकि पहला क्या है? संख्यावाची है। तो पहला अगर संख्यावाची होता है तो क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए है द्विगु, बी है तत्पुरुष, सी है कर्मधारय और डी है बहुव्रीहि। तो पहला अगर पद संख्यावाची है तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, द्विगु समास। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है परमानंद। परमानंद में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है कर्मधारय, सी है बहुव्रीहि और डी है द्वंद्व। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, परमानंद में कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है गिरहकट। गिरहकट में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए है अव्ययी भाव, बी है तत्पुरुष, सी है द्वंद्व और डी है कर्मधारय। इसमें ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, तत्पुरुष समास। क्या गिरहकट में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। मैंने इस वीडियो में उन्हीं क्वेश्चन को शामिल किया है जो आपके पूछे जाने के चांसेस हैं। ठीक है, इसलिए आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है महादेव। महादेव में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है द्वंद्व, सी है बहुव्रीहि और डी है तत्पुरुष। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, महादेव में कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है बैलगाड़ी। बैलगाड़ी में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है अव्ययी भाव, बी है कर्मधारय, सी है तत्पुरुष और डी है द्वंद्व। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, बैलगाड़ी में तत्पुरुष समास है। अगला क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर 30 है कि विद्याधर्म, विद्याधर्म में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए है द्वंद्व, बी है कर्मधारय, सी है तत्पुरुष और डी है अव्ययीभाव। तो इसमें ऑप्शन नंबर विद्याधर्म में कर्मधारय समास, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 है यथाविधि। यथाविधि में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है अव्ययीभाव, बी है तत्पुरुष, सी है कर्मधारय और डी है बहुव्रीहि। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, यथाविधि में अव्ययीभाव समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 है कि प्रतिमान, प्रतिमान में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है अव्ययीभाव, सी है बहुव्रीहि और डी है तत्पुरुष। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, प्रतिमान में कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है सुपुरुष, सुपुरुष में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है अव्ययीभाव, सी है कर्मधारय और डी है द्वंद्व। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर सी सही है, सुपुरुष में क्या है? कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है गुण दोष, गुण दोष में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है द्वंद्व, सी है अव्ययीभाव और डी है आपका कर्मधारय। इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर बी सही है, गुण दोष में क्या है आपका? इसमें द्वंद्व समास है। कैसे द्वंद्व समास है? जिसमें क्या है, इसमें दोनों पद प्रधान है, ठीक है, जिसमें दोनों पद प्रधान होता है उसको हम क्या कहते हैं? द्वंद्व समास कहते हैं। तो गुण और दोष ये क्या है? ये दोनों पद प्रधान है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है चतुर्भुज, चतुर्भुज में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है अव्ययीभाव, बी है द्विगु, सी है कर्मधारय और डी है बहुव्रीहि। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? चतुर्भुज में बहुव्रीहि समास है। कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है कर्मधारय, बी है तत्पुरुष, सी है द्वंद्व और डी है द्विगु। तो पुरुषोत्तम में हो जाएगा आपका कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है गजानन, गजानन में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है द्वंद्व, बी है कर्मधारय, सी है बहुव्रीहि और डी है तत्पुरुष। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है, इसमें क्या है? बहुव्रीहि समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 है कि सूर्य रचित, सूर्य रचित में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है कर्मधारय, सी है अव्ययीभाव और डी है द्वंद्व। तो सूर्य रचित में आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि भुजदंड, भुजदंड में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, बी है कर्मधारय, सी है बहुव्रीहि और डी है द्वंद्व। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, कर्मधारय। भुजदंड में कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन है कि रणवीर, रणवीर में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए है बहुव्रीहि, बी है तत्पुरुष, सी है द्वंद्व और डी है कर्मधारय। तो इसमें आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you.